पल्मोनरी मतलब होता है लंग्स, मतलब हमारा जो फेफड़ा होता है जिससे हम सांस लेते हैं। और एस्परजिलोमा साधारण भाषा में कहें तो कहते हैं इसको फफूंदी। जैसे फ्रिज में कभी ब्रेड पड़ी रहती है उसमें जो फफूंदी जैसी लग जाती है सफेद सफेद, वैसे ही जब फेफड़े के किसी हिस्से में कैविटी बन जाती है तो उसके अंदर जो फफूंदी लग जाती है उसको हम कहते हैं एस्परजिलोमा। इसको बहुत जरूरी है समझना कि एस्परजिलोमा और एस्परजिलोसिस ये दो अलग-अलग बीमारियां हैं। एस्परजिलोसिस होता है जब ये फफूंदी पूरे शरीर में चल रही होती है, और एस्परजिलोमा जब कहते हैं, ओमा जो शब्द है रोमन का, उसका मतलब होता है ट्यूमर जैसा। तो एस्परजिलोमा ट्यूमर नहीं है, लेकिन दिखने में ये एक बॉल जैसा दिखता है फेफड़े के अंदर, इसीलिए इसको कहते हैं पल्मोनरी एस्परजिलोमा। हमारे देश में एस्परजिलोमा की बीमारी उन मरीजों में बनती है जिनको पहले टीबी हो चुकी होती है। ज्यादा जहां हमारे एक हजार मरीज टीबी के होते हैं, उसमें से सत्रह मरीजों में ये संभावना है कि फेफड़े में कोई ना कोई दाग या कैविटी, जैसे आप देखेंगे कि एक छेद, गोल सा छेद फेफड़े के अंदर, जो हिस्सा फेफड़े का खराब हो जाता है वो छेद की तरह दिखने लगता है। वो जो खाली जगह होती है, जब हम श्वास लेते हैं तो वातावरण के जो फंगस होते हैं वो उस खाली जगह में बैठने लगते हैं और फिर धीरे धीरे समय के साथ उसमें और बढ़ के बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के हमको फंगस जो इकट्ठी होके फंगस का गुच्छा दिखता है उसको हम एस्परजिलोमा के तौर पे सीटी स्कैन पे देख पाते हैं। लेकिन ये सिर्फ टीबी की वजह से हो ऐसा जरूरी नहीं है, ये और भी ऐसी कोई भी बीमारी जैसे कि हम कहते हैं एम्फाइसीमा जो बुढ़ापे में स्मोकिंग की वजह से होती है, बुल्लस लंग डिसीज कि फेफड़े में हवा के गोले बन गए हैं, सिस्टिक लंग डिसीज पैदाइशी फेफड़े के लंग्स कमजोर होने की वजह से उसमें बड़े से सिस्ट बन गए हैं, ब्रोंकी एक्टेसिस फेफड़े का कोई हिस्सा गल गया है जो पैदाइशी भी हो सकता है या इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है, लंग एब्सिस जो बैक्टीरिया लंग्स में पस का थैली बना देते हैं, जब वो बैक्टीरिया मर जाते हैं तो वो जो खाली जगह होती है उसमें भी एस्परजिलोमा बन सकता है। तो ये समझ लें, जैसे सड़क पे जब पानी इकट्ठा होता है तो उसमें डेंगू का मच्छर पनपता है, ऐसे ही फेफड़े में जब कोई खाली जगह होती है तो उसमें फंगस की ग्रोथ होने लगती है। अगर सौ लोगों को दुनिया में एस्परजिलोमा है तो पचास लोगों में इसका कोई सिम्टम नहीं होता। ये जब हम कोई टेस्ट कराते हैं तब पकड़ में आता है। लेकिन पचास लोग ऐसे भी होते हैं जिनमें इसका सिम्टम होता है। सबसे कॉमन सिम्टम जो एस्परजिलोमा की वजह से होता है वो होता है खांसी में खून आना।
खांसी में खून आना जब भी होता है तो सबसे पहले हमारे भारतवर्ष में हम सोचते हैं कि टीबी की बीमारी है, लेकिन किसी का टीबी अगर ठीक हो चुका है उसके बाद उसको खांसी में खून आ रहा है तो उसको बाय डिफॉल्ट टीबी की बीमारी नहीं समझना चाहिए, जांच करानी चाहिए। एक सिंपल एक्सरे में भी एस्परजिलोमा पकड़ में आ सकता है। दूसरा जो इसकी वजह से सिम्टम बन सकता है वो होता है बहुत ज्यादा खांसी आना, खांसी रुक ना पाना। उसके अलावा कुछ मरीजों में, ज्यादातर में ऐसा नहीं होता है, बुखार आना, शरीर का टूटना, वजन ना बढ़ना, ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो रेयरली हो सकते हैं। सबसे ज्यादा जो समस्या इसमें होती है वो खांसी में खून आने की होती है और इसको लंग कैंसर से फर्क करना भी बहुत जरूरी है। लंग कैंसर ज्यादातर बुजुर्गों में होता है। एस्परजिलोमा की बीमारी 30 से 40 वर्ष की उम्र में ज्यादातर रहती है। लंग कैंसर में जो खांसी में खून आता है वो बहुत ज्यादा आता है और रुकता नहीं है। एस्परजिलोमा में जब खांसी में खून आता है तो ज्यादातर लोगों में 10-12 महीनों के गैप में ये थोड़ा-थोड़ा आएगा। जैसे कहेंगे खांसी में एक धार आ गई, फिर थोड़े दिनों बाद आएगा कि एक चम्मच भर के सुबह उठ के खून आ गया, फिर थोड़े दिनों बाद आएगा कि आधा, मतलब 3-4 चम्मच वॉश बेसिन में थूका तो खून आ गया। थोड़े दिन और इसको इग्नोर करते रहेंगे तो आधा कप भर के खून आ जाएगा। फिर कभी कभार बहुत रेयरली ऐसा होता है कि अगर हमने कोई इलाज इसके बाद भी नहीं किया है तो बहुत सारा खून एक बार में आ जाता है। जब वो इतना तेज खून की धार बहती है तब अचानक से इंसान जब हमारे पास आता है तो पहले हम उसको दवाइयों से कंट्रोल करते हैं बीमारी को, सीधा हम इलाज नहीं करते हैं, पहले खून को रोकते हैं, बाद में इलाज के बारे में या जांचों के बारे में सोचते हैं। एस्परजिलोमा एक फंगस की बीमारी है, इसमें कैंसर नहीं बनता। दूसरी हमें समझने की ये बात है कि पूरी दुनिया में जैसे टीबी पहले हमारे देश में कम था और लंदन, यूके वगैरह के देशों में ज्यादा होता था, जहां जब उनका फैक्ट्री का रेवोल्यूशन चालू हुआ था तब टीबी वहां ज्यादा होता था, उसके बाद वहां पर एस्परजिलोमा बनता था। अब एस्परजिलोमा सबसे ज्यादा किसी देश में बनता है तो हमारे देश में बनता है क्योंकि ये टीबी से रिलेटेड होता है। तो अगर कोई टीबी का मरीज है जिसको ट्रीटमेंट एक बार छह महीने का पूरा कर लिया है, उसके बाद कुछ महीने ठीक रहने के बाद खांसी में खून आ रहा है, उनको जल्दी जांच करा लेनी चाहिए देखने के लिए कि एस्परजिलोमा है या नहीं है। कई लोग होते हैं जो ये सोच के एस्परजिलोमा की डायग्नोसिस हो जाती है कि सीटी स्कैन कराने गए किसी और कारणवश, उसमें पकड़ में आ गया। ये कभी ऐसा बढ़ता नहीं है, तंग नहीं करता है। एस्परजिलोमा की सबसे बड़ी और सबसे खतरनाक जो समस्या है वो यही है कि खांसी में खून जो धीरे धीरे करके थोड़ा से कम से ज्यादा, ज्यादा से बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा से कभी कभार जानलेवा हो जाता है। इसीलिए इस बीमारी को जब भी पकड़ा जाता है आप जरूर किसी डॉक्टर से मिलके इसका सही से इलाज कराएं।
सबसे पहले ये समझना पड़ेगा कि जो एस्परजिलोमा की बीमारी है वो अगर एक्सरे में हमें ज्यादातर उसमें बहुत क्लियर साइंस होते हैं, एक्सरे में नहीं समझ में आ रहा है, हल्का सा सिर्फ शेडो दिख रहा है, तो हम एक दूसरा टेस्ट कराते हैं जिसको कहते हैं सीईसीटी थोरैक्स। ये सीईसीटी थोरैक्स क्या होता है? ये एक दवा डाल के छाती का सीटी स्कैन होता है। इसमें एस्परजिलोमा दो तरीकों से दिखता है, एक होता है सिंपल एस्परजिलोमा और एक होता है कॉम्प्लेक्स एस्परजिलोमा। सिंपल एस्परजिलोमा जो होता है उसमें एक, एक बहुत ही क्लासिकल साइन होता है जिसको हम कहते हैं सिग्नेट रिंग साइन या एयर क्रिसेंट साइन। मतलब एक सफेद सा गोला दिखेगा, उसके आसपास एक काली लाइन दिखेगी हवा की, उसके आसपास एक पतली सी सफेद लाइन दिखेगी जहां फेफड़ा थोड़ा सा खराब है, उसके आसपास सारा नॉर्मल फेफड़ा दिखेगा। इसको हम कहते हैं सिंपल एस्परजिलोमा और ये सीटी स्कैन में ही पकड़ में आ जाता है कि ये एस्परजिलोमा है। दूसरा जो होता है उसे कहते हैं कॉम्प्लेक्स एस्परजिलोमा। कॉम्प्लेक्स एस्परजिलोमा को लंग कैंसर से अंतर करना बहुत जरूरी है। अब कॉम्प्लेक्स एस्परजिलोमा क्या होता है? अगर हमने सही समय पे एस्परजिलोमा को नहीं पकड़ा तो रहते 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 उसके आसपास के फेफड़े में दाग आने लगते हैं, उसकी जो लाइनिंग है, जो पतली सी एक सफेद लाइन है, वो एक सेंटीमीटर से ज्यादा मोटी हो जाती है। और कैंसर का भी यही लक्षण है कि सीटी स्कैन में कोई दाग दिखेगा जिसकी लाइनिंग एक सेंटीमीटर से ज्यादा है। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास एक स्पेशल तरीका होता है कि हम पेशेंट को उल्टा लिटा दें। अगर पेशेंट को उल्टा हम लिटाते हैं और ये जो सफेद बॉल है वो हिल जाती है तो इसका मतलब है कि ये एस्परजिलोमा है। और अगर ये सफेद बॉल हिलती नहीं है तो फिर कैंसर का शक भी रहता है। दूसरी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझने की है, उम्र का अंतर है। तीसरी बात है कि कैंसर में जो खांसी में खून आने की शिकायत होती है वो एक ही महीने में इतनी बार आ जाएगी कि मरीज रुक ही नहीं पाएगा। एस्परजिलोमा के मरीज कई बार छह से आठ साल तक सिर्फ थोड़ा थोड़ा खून आ रहा है करके ऐसे ही अपना समय निकाल देते हैं। तो ये क्रॉनिसिटी वर्सेस एक्यूट, उम्र कम वर्सेस ज्यादा और सीटी स्कैन के कुछ फीचर्स हैं जो हमें इन दोनों में अंतर करने में सहायता करते हैं। उसके अलावा खून का टेस्ट होता है एस्परजिलस आईजीजी और प्रेसिपिटेंट टेस्ट। ये दोनों अगर हमें सीटी स्कैन में लग रहा है कि ये एस्परजिलोमा है तो अगर हम ये खून का टेस्ट कराएंगे तो ये भी पॉजिटिव आएंगे, तो इससे डायग्नोसिस को और ज्यादा पुष्टि मिलती है। ये बीमारी कैंसर नहीं है, ये फैलती नहीं है, ये बस बड़ा होता जाता है। और जब एक बार पूरी कैविटी इसके अंदर आ जाती है तो वो जो कैविटी के आसपास की जगह है वहां से मोटी मोटी नसें बन जाती हैं, जो कई बार जो हमारी खून की मेन नसें हैं उससे भी जोड़ लेती हैं। जब इतनी मोटी नसें बन जाती हैं तो फिर अचानक से जीवन को खतरा देने वाले खांसी में खून की शंका बन सकती है। तो इसीलिए इस बीमारी का इलाज कराना बहुत जरूरी है। अगर हम इसको अर्ली स्टेज में पकड़ते हैं, जैसे कि सिंपल एस्परजिलोमा की स्टेज में, तो एक सिंगल ऑपरेशन से, वो भी दूरबीन के द्वारा, हमें कोई बड़ा कट नहीं है, एक तीन सेंटीमीटर या एक सेंटीमीटर के तीन कट छाती में लगा के हम इस बीमारी को पूरी तरीके से निकाल सकते हैं ऑपरेशन द्वारा। और अगर ये कॉम्प्लेक्स एस्परजिलोमा है तो कई बार बड़ा ऑपरेशन भी करना पड़ सकता है इस बीमारी को पूरी तरीके से शरीर से निकालने के लिए। ये बीमारी फैलती नहीं है, लेकिन ये बीमारी हंड्रेड परसेंट एक ऑपरेशन से क्योर हो सकती है। मैं आपके चैनल के माध्यम से टीबी के सभी मरीजों को बताना चाहूंगी कि अगर आपका टीबी का इलाज होने के बाद आपको खांसी में खून आता है तो उसको दोबारा टीबी ना समझें। एक बार आप टेस्ट करा लें, अगर एस्परजिलोमा की बीमारी है तो किसी भी फेफड़े के विशेषज्ञ से ये संपर्क जरूर करें कि इसको एक बार में सेफली निकाला जा सकता है या नहीं। आज से 20 साल पहले एस्परजिलोमा की सर्जरी जानलेवा मानी जाती थी। आज की डेट में आधुनिक टेक्नोलॉजी की वजह से ये सर्जरी में रिस्क इतने कम हो गए हैं कि हमारा मरीज जो एस्परजिलोमा का ऑपरेशन कराता है वो ऑपरेशन के अगले दिन तीन माला सीढ़ियां चढ़ पाता है और ऑपरेशन के चार दिन बाद ठीक होके घर चला जाता है। इस बीमारी का ऑपरेशन जरूरी भी है, इसका ऑपरेशन चैलेंजिंग है, लेकिन आज की दिन में विशेषज्ञों को होने की वजह से, जो हमारा थोरेसिक सर्जरी के विशेषज्ञ हम लोग हैं, हमारे उपलब्धि से और टेक्नोलॉजी से, दूरबीन के जो मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी का ऑप्शन हमारे पास आज की डेट में है और जो सेफ एनेस्थीसिया के यंत्र हमारे पास हैं, इसकी वजह से एस्परजिलोमा की सर्जरी जो आज से 20-30 साल पहले ऐसा माना जाता था कि 10% मरीज घर ही नहीं जाएंगे ये ऑपरेशन करने के बाद, आज की डेट में एक परसेंट से कम मरीज होते हैं जिनमें इस सर्जरी में कॉम्प्लिकेशन हो पाती है। ज्यादातर मरीज सही विशेषज्ञों के हाथ में पूरी तरीके से ठीक होके घर जाते हैं।